Pro kabaddi season 10 का दूसरा मुकाबला U Mumba बनाम UP Yoddhas के बीच में खेला जाएगा। पहले ही दिन का ये दूसरा मुकाबला होगा जिसमें हमें प्रदीप नरवाल एक्शन में देखने को मिल जाएंगे एंड उनके खिलाफ होंगे सुरिंदर सिंह की U Mumba. क्या होने वाली है दोनों ही टीम्स की इस मैच में Starting 7 एंड साथ ही साथ दोनों ही टीम्स के Substitute Players के बारे में बात करने वाले, क्या है Match Info, सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिल जाएगा, तो वीडियो के एंड तक बने रहिए। शुरुआत करते हैं मैच की इन्फो के साथ। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये दूसरा मुकाबला होने वाला है PKL 10 का, जो यहाँ पे 2 December को ही खेला जाएगा रात के 9 बजे and U Mumba and UP Yoddhas के बीच में होने वाला है। वेन्यू की बात की जाए तो the arena by Trans Stadia Ahmedabad में खेला जाएगा। अहमदाबाद लेग से PKL 10 की शुरुआत होने वाली है। दोनों टीम्स की Starting 7 की बात की जाए, शुरुआत करते हैं U Mumba के साथ। तो U Mumba की Starting 7 में हमें सेंटर पे देखने को मिल जाएगी गुमान सिंह। गुमान सिंह पिछले सीजन बहुत ही एक्सपेंसिव खिलाड़ी थे, इस बार भी आ, अच्छा खासा इनको पेमेंट मिला है। लेकिन बात की जाए परफॉर्मेंस की तो पिछले बार डिसेंट सा परफॉर्मेंस था, लेकिन इस बार उम्मीद करते हैं कि बेहतर परफॉर्मेंस दिखा पाए। इनका साथ देते हुए राइट इन पे देखने को मिल जाएंगे Aamir Mohammad Jafar Danesh and left in पे देखने को मिल जाएंगे जय भगवान। ये यहाँ पे U Mumba का रेडिंग ट्रायो रहने वाला है, जहाँ पे हमें जाफर दनेश एक नया नाम देखने को मिल रहा है, जहाँ पे जय भगवान एंड गुमान सिंह ऑलरेडी साथ में खेल चुके हैं पिछले सीजन U Mumba की टीम की तरफ से। डिफेंस की बात की जाए तो राइट कवर पे हमें देखने को मिल जाएंगे सुरेंद्र सिंह एंड इनका साथ देते हुए लेफ्ट कवर पे देखने को मिल जाएंगे महेंद्र सिंह। सुरेंद्र सिंह एंड महेंद्र सिंह ये यहाँ पे कवर डुओ होने वाला है एंड एक्सपीरियंस दोनों के पास ही है एंड साथ ही साथ दोनों ही काफी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। उम्मीद यही करते हैं कि दोनों ही अच्छा परफॉर्मेंस इस बार भी दिखाए। कॉर्नर डिफेंडर्स की बात की जाए तो राइट कॉर्नर पे हमें रिंकू शर्मा देखने को मिल जाएंगे एंड इनका साथ देते हुए हमें एक नया नाम देखने को मिल रहा है लेफ्ट कॉर्नर पे, जो यहाँ पे गिरीश एरनाक है। तो रिंकू शर्मा एंड गिरीश एरनाक, जहां पे गिरीश एरनाक पिछले सीजन बंगाल की टीम से बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए थे ओवरऑल एंड रिंकू शर्मा अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। तो जो U Mumba का डिफेंस है सभी काफी अच्छे फॉर्म में है। रेडिंग लाइनअप की बात की जाए तो थोड़ा डाउट हो रहा है, लेकिन मुझे लगता है कि गुमान सिंह एंड जय भगवान अच्छे तरीके से खेलेंगे। बात करते हैं Substitute Players की, तो यहाँ पे पहले मुकाबले के लिए U Mumba की इस हिसाब का सब्स्टिट्यूट लिस्ट हो सकता है, जहां पे नंबर 1 पे प्रणय राणे, नंबर 2 पे हैदर अली इकरामी एंड नंबर 3 पे विश्वनाथ भी जो कि ऑलराउंडर है। फिर यहाँ पे नंबर 4 पे गोकुल कन्नन देखने को मिल जाएंगे, जो यहाँ पे राइट कवर के डिफेंडर है as a backup of Surinder Singh, जो मुझे लगता नहीं कि इस्तेमाल में आएंगे। नंबर 5 पे मुकिलन एस देखने को मिल जाएगी, जो लेफ्ट कवर के डिफेंडर है। नंबर 6 पे बिट्टू बनवाला, जो राइट कॉर्नर के डिफेंडर है एंड नंबर 7 पे सोमवीर गोस्वामी, जो यहाँ पे लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर है। हैदर अली इकरामी एंड प्रणय राणे के अलावा मुझे नहीं लगता है कि कोई और प्लेयर पे सब्स्टिट्यूट इस्तेमाल होने वाला है, अनलेस अनटिल सुपर टैकल या फिर सभी डिफेंडर्स आउट हो जाते। इसके अलावा मुझे लगता है कि ज़्यादातर हैदर अली इकरामी पे ट्राई किया जा सकता है। तो ये U Mumba की Starting 7 होने वाला है। गाइस जैसे कि आपको पता है कि pro kabaddi 2 December से स्टार्ट होने वाला है एंड pro kabaddi के बीच में ही हमें आईपीएल का ऑक्शन देखने को मिलेगा। एंड इस बार का IPL Auction इंटरेस्टिंग इसलिए है because अगले साल का IPL Auction मेगा ऑक्शन होने वाला है। एंड मेगा ऑक्शन से पहले सभी टीम्स कैसे प्रिपेयर करती है, अगर आपको हर एक अपडेट सबसे पहले जानना है तो आप Cricketgully Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। आईपीएल का हर एक अपडेट आपको उसमें सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। अभी फिलहाल रिटेंशन के जितने भी कवरेज था बहुत अच्छे तरीके से हुआ। एंड आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे देने वाला हूँ, नहीं तो टेलीग्राम पे जाके आप at the rate cricket gully search करके ज्वाइन कर सकते हो। IPL Auction करीब है, हर एक अपडेट आपको सिर्फ क्रिकेट गली के टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। up yoddhas की तरफ बढ़े तो यहाँ पे UP Yoddhas के Starting 7 में हमें सेंटर पे देखने को मिल जाएंगे कप्तान प्रदीप नरवाल एंड इनका साथ देते हुए राइट इन पे देखने को मिल जाएंगे सुरेंद्र गिल, जो काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए थे। पिछले सीजन इंजरी के कारण ज्यादा मैचेस नहीं खेले, लेकिन तभी भी अच्छा परफॉर्मेंस था। एंड लेफ्ट इन पे एक नया नाम देखने को मिल रहा है जो यहाँ पे विजय मलिक है। तो ये यहाँ पे UP Yoddhas का रेडिंग ट्रायो है, तीनों के पास ही काफी एक्सपीरियंस है, तीनों ही अच्छे फॉर्म में है, तो UP Yoddhas का रेडिंग लाइनअप अच्छा दिख रहा है। डिफेंस की बात की जाए तो हमें राइट कवर पे देखने को मिल जाएंगे आशु सिंह एंड इनका साथ देते हुए लेफ्ट कवर पे देखने को मिल जाएंगे हरेंद्र कुमार। दोनों ही कवर डुओ अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं एंड मुझे लगता है कि अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएंगे। एंड कॉर्नर डिफेंडर्स की बात की जाए तो राइट कॉर्नर पे हमें देखने को मिल जाएंगे सुमित सांगवान एंड इनका साथ देते हुए लेफ्ट कॉर्नर पे देखने को मिल जाएंगे नितेश कुमार। तो जो कॉर्नर डुओ है वो यहाँ पे UP Yoddhas का सेम है, जैसे हमें पिछले कुछ सीजन से देखने को मिल रहा है। तो ये यहाँ पे UP Yoddhas की Starting 7 पहले मुकाबले के लिए रहने वाली है। एंड अब यहाँ पे बात करते हैं सब्स्टिट्यूट खिलाड़ियों की, तो आप देख सकते हो जहां पे हमें नंबर एक पे महिपाल देखने को मिल जाएंगे जो रेडर है, अनिल चौधरी जो भी यहाँ पे रेडर है, फिर यहाँ पे नितिन पनवर जो कि ऑलराउंडर है, सैमुअल वफुल्ला जो यहाँ पे ऑलराउंडर है, गगन गौड़ा रेडर है एंड गुरदीप सांगवान जो लेफ्ट कवर के डिफेंडर है, किरण मगर जो यहाँ पे लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर है। तो ज़्यादातर हमें रेडर्स ऑलराउंडर्स ही देखने को मिल सकते हैं। दो ही डिफेंडर्स है जो एक्सपीरियंस है, गुरदीप एंड किरण मगर, जिसमें गुरदीप को मुझे लगता है कि ज़्यादा चांसेस मिलेंगे खेलने का, अदरवाइज सभी प्लेयर्स बेंच पे ही बैठेंगे ऐसा मुझे लगता है। तो ये था दोनों ही टीम्स की Starting 7 पहले मुकाबले के लिए। आप कमेंट करके जरूर बताएगा कि आप कौन सा चेंजेस देखना चाहते हो एंड इस पे डिटेल प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा आपको दो December को, जिस दिन मैच स्टार्ट होने वाला है। एंड अभी फिलहाल के लिए यही था दोनों ही टीम्स की Starting 7 एंड मैच का इन्फॉर्मेशन। पहले मैच के ऊपर भी वीडियो आ चुका है जहां पे हमने Telugu Titans and Gujarat Giants के Starting 7 के बारे में डिटेल में बात किया है, आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। एंड राइट साइड पे आपको सभी टीम्स के पहले मैच की Starting 7 एक ही वीडियो में देखने को मिल जाएगा, वो वाला वीडियो देखने के लिए आप राइट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूँ ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.